Hello my dear friends, कैसे आप लोग, अगले मैंने 22 तारीक के असपास CS Executive के आकप एक्जाम शुरू होने वाले है, और सिर्फ एक्जाम के लिए एक मेना बचा हुआ है, and I guess कि आप लोगों को काफी टेंशन होगी कमपने लोगों को लेकर, पढ़ाई हो गई होगी, concept पताऊंगे, logics पताऊ साहरी होगी, सर लिखना नहीं आता सर, right, समझ में आ गया है, बर सर questions आएंगे exam में case loss के, और case loss अगर आया, सर question पूछा किया गया है, यह समझ में नहीं आया, अगर question समझ में आ भी गया, तो what should we write, यह मालूम नहीं, सर शुरू कहां से करे, पहला line क्या लिए, end कहां करे, लेंगे, इस session में सिर्फ और सिर्फ, company law के case loss पर बात की जाएगी, मैं आपको उस दिन ना कोई section पढ़ाऊंगा, ना कोई concept पढ़ाऊंगा, ना कोई logic समझाऊंगा, ना ही कोई chapter पढ़ेंगे, I assume, rather I presume it, कि आप लोगों को सारे concept, सारे चीज़े पताऊंगी, आपको पता क् teacher question कैसे आता है, और उसको लिखना कैसे है, तो बच्चों उसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हो, मेरे पास में करीब करीब एक ऐसी book बनाई है मैंने, जिसमें हम लोग 250 case loss देखेंगे, और मैं class में आपको 100 case loss कराऊंगा, अब सोचो ज़रा, एक class में 100 case loss अगर कोई कर ल room, क्योंकि सारी बाते हम लोग ने clear कर लिया, so friends very simple, I will be taking a small batch, small and sweet batch of company law case loss, this Sunday it will be in Pune, next week that is 26th November, I will be in Delhi, so Delhi and Pune these are the two cities which I am covering and will be taking a small session on this company law batch, so you can see the features also on screen that will be covering 100 place case loss in you can say 6 hours, we will also understand what are the important chapters in the exams which are going to cover, because there are 32 chapters in exams, 32 chapter exam में और हर chapter इतना important नहीं होता है, कुछ chapter हो से जादा मास्के एटे जाती है, कुछ से बिलकुल नहीं आती है, तो किस से जादा हाता है, यह अम लोग discuss करेंगे, किस से काम आता है वो भी आम लोग बात करेंगे, then third point आप देख सकते हो, we will analyze past exam papers, that is, पिछले exam में questions कहसे आए, questions में क्या पूछा गया था, and आप क्या लिखेंगे, यह भी हम लोग देखने बाले, also we will understand the nature of questions asked, क्या आया था, यह तो ठीक है, nature, जैसे आपको पता हो का शायद, 70% paper सिर्फ केसला बेस्ट आता है, तो कितने केसला आता है, बागी papers में क्य क्या आता है, थेरी आती है, descriptive आता है, difference आता है, क्या आता है, तो वो हम लोग देखेंगे, also we will understand how to write case laws, सबसे में, शुरू कहां से करना, बीच में क्या लिखना, और end में, conclude कहां से करना, we will tell you all this thing in this lecture, right, also we will understand what ICSI expect, अब यह बहुत बड़ी चीज है, what ICSI expect, you write the answer as if you know the answer, आप लिखते हो वैसा जैसा आपको ठीक लगता है, बड़ बच्चो, आपको ठीक लगता है, वो important नहीं है, लौ में क्या ठीक है, वो देखना पड़ता है, और लौ में क्या लिखा गया है, वो आमको जानना ज़रूरी है, इसलिए हमको जानना पड़ेगा कि ICSI, क्या चाहता है, ठीक है, आपका दिल क्या चाहता है, I'm not interested, ICSI से क्या चाहता है, वो देखेंगे, राइट, और लास चीज, strategize and prepare for best result, एक मैनों में हम लोग क्या कर लेंगे, पढ़ाई तो कर लेंगे आप लोग, बट विदिन वन मन्स हम लोग क्या कर लें जिसे कि आपका result तगड़ा है, ठ 6 गंटों में, पुणे में, डेली में, जो लोग के सेशन में आज सक आना चाहता है, डेट साब के सामने में हैं, 20 नौमबर 2016, पुणे में रहेगा, 11 अम टू 6 पीम, ऐसा ही एक लेक्चियर में लोगा, 26 नौमबर को डेली में, उसकी डिटल्स बाद में आ जाएगी, और इ सकते हो, फीज, बहुत ही nominal फीज है, it's just that, वो भी हमें पैसे आपसे इसलिए ले रहा हूं, कि जो बंदा क्लास में आए, उसको लगी कि भी हमें कुछ देकर कुछ हासिल कर रहा हूं, फ्री में मैं बुला सकता हूँ आपको, लेकिन फ्री में आओ गए, तो फ्री की गदर नहीं है, केबल 300 रुपे की फीज है, and because of that, in that 300 रुपीज, you'll get a book of case law also, जिसको आप बैट कर घर पे सौल भी कर सकते हो, और पड़ भी सकते हो, और जो बच्चे और वीडियो देख रहे है, जो शायद पूना और डेली में नहीं रहते है, बर इनको case law की book चाहिए, तो वो भी मुझे contact कर सकता है, I'll send you a case law book separately, that will be always on a nominal charge, so you can also take the case law books which consist of 250 case laws, and number or mail id मेरे निचे में आपको देख रहा होगा, तो number or mail id आप लोटान कर लीजे, you can also contact me on whatsapp, also call me, any query you can have, you can text me also on my mail id, right, so I hope this is a small video to make you aware that why should you go with that case law thing, because case law की आप पूना डेली में रहते हो, तो आप क्लास में आईये, और अगर आप नहीं रहते हो, if you stay at any other city of India, so I request you to kindly take that case law book, so that in December exam or June exams, whatever exam you have, you can score good marks in case laws, right, so that's it for the day, I hope all the best of best of luck for you, for your exams and happy learning, thank you very much.